Hello guys, good evening. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आ गया हूं अपनी एक नई वीडियो के साथ, न्यू कंटेंट के साथ, जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था। तो आज हम बात करने वाले हैं एक मोटिवेशनल कैरेक्टर की, जिसकी हम तुलना शायद किसी भी बॉलीवुड एक्टर, शायद किसी भी सुपर हीरो, शायद किसी भी बड़े से बड़े स्टार के साथ हम लोग नहीं कर सकते। आप लोगों ने मूवीज देखी होंगी बड़ी बड़ी, जैसे कि थी एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है, बेल बॉटम, बेबी, हॉलीडे, ये बहुत बड़ी बड़ी मूवीज। और एक ही हाल ही में एक मूवी आई थी उरी द सर्जिकल स्ट्राइक। तो बेसिकली इन मूवीज में क्या होता है, हम लोग पोर्ट्रे करते हैं अपनी इंडियन आर्मी को, हम लोग प्लान एंड प्लॉट करते हैं कि कैसे उन्होंने बेसिकली जो जो इंसिडेंट्स हुए थे उसकी प्लानिंग और प्लॉटिंग किस तरह हुई थी। एक कैरेक्टर दिखाया जाता है जिसमें हमारे बॉलीवुड सुपरस्टार्स उस कैरेक्टर को पोर्ट्रे करते हैं, लेकिन आपने कभी सोचा है कि कहाँ से निकल के आती है वो प्लानिंग और प्लॉटिंग? हम कहते हैं कि ठीक है, बहुत अच्छा एक एक्टिंग करी है इस पर्टिकुलर एक्टर ने, ठीक है, हम कहते हैं कि चलो उसकी एक्टिंग ठीक है, उसकी डायलॉग, डायलॉग टाइमिंग ठीक है, लेकिन इसको क्रिएट किया था स्टोरी राइटर ने, तो स्टोरी राइटर का एक दिमाग था जहां पे वो सस्पेंस और वो थ्रिलर डाला गया है। ठीक है, बॉलीवुड मूवीज को बनाया जाता है कुछ मिर्ची, नमक मिर्ची डाल के, बट एक्चुअल प्लॉटिंग जो करता है वो स्टोरी राइटर करता है। तो स्टोरी राइटर कहाँ से इंस्पायर हुआ है इन सब चीज़ों के लिए, आज हम बात करेंगे ऐसे ही एक मोटिवेशनल लीडर, एक ऐसे ही मोटिवेशनल गवर्नमेंट ऑफिसर की, जिसने सिर्फ इंडिया को ही नहीं, सिर्फ इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी की नहीं, पूरे पूरे देश की, पूरे पूरे बड़े बड़े देशों की जो फॉरेन कंट्रीज में बैठे हैं, जैसे यूएस हो गया आपका, सीआईए, बड़े बड़े देशों की सीक्रेट एजेंसी, आपका सीआईए, आपका आईएसआई, ये बड़े बड़े देशों की जो सीक्रेट एजेंसी हैं उन तक को हिला रखा है। ऐसे ही एक मोटिवेशनल कैरेक्टर की हम लोग बात करने वाले हैं, जिसको आज की डेट में अगर हम चाहें तो real time hero, real life hero हम सब नाम से पुकार सकते हैं। He is the superman, he is the he man. तो आज मैं बात करने जा रहा हूं ऐसे ही एक रियल लाइफ हीरो, ऐसे ही एक इंस्पिरेशनल कैरेक्टर, आज के चाणक्य, आज के जेम्स बॉन्ड, जो कि एक फिक्शनल कैरेक्टर नहीं है, ये आपकी मूवी से नहीं आते हैं, ये रियल लाइफ में दोस्तों हम, हम लोगों के बीच में है। ये इंडिया की गवर्नमेंट सर्विसेज को आज तक सर्व करते हैं। तो आज मैं बात करने जा रहा हूं हमारे NSA, national security adviser mister Ajit Doval के बारे में, जिनका जन्म हुआ था 20 जनवरी 1945 को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल में। हाँ जी दोस्तों, आज़ादी से भी 2 साल पहले। और आज इस साल 2023 में ही will be like वो हो जाएंगे 78 इयर्स के। लेकिन अगर आज भी आप उनकी पर्सनैलिटी देखेंगे, he is straight and simple, आज भी डटे हुए हैं अपने देश को सर्विस देने के लिए। 20 जनवरी 1945 को उनका जन्म हुआ। उनके फादर भी जो थे वो इंडियन आर्मी ऑफिसर रहे हैं। अजमेर मिलिट्री स्कूल में उन्होंने पढ़ाई करी, बेसिकली अजमेर मिलिट्री स्कूल से वो पास आउट हैं। 1968 में ज्वाइन किया उन्होंने IPS, कैडर मिला था केरला का। टोटल सर्विस जो उन्होंने करी है वो करी है 37 इयर्स की, जिसमें 7 साल उनकी पुलिस की जॉब थी, बाकी 30 साल उन्होंने लगाए खुफिया एजेंसियों के साथ, जो हमारे देश की बड़ी बड़ी खुफिया एजेंसी हैं, जैसे कि आईबी, इंटेलिजेंस ब्यूरो, रॉ, ऐसे ही खूब सारे जो हमारे इंटरनल सिक्योरिटी एजेंसी हैं उनके साथ उन्होंने अपनी सर्विसेज दी और आज तक भी नहीं रुके हैं। आज भी अगर इंडिया में कोई नेशनल सिक्योरिटी, नेशनल या इंटरनेशनल सिक्योरिटी की कभी भी बात होती है तो सबसे पहले नाम आता है दोस्तों मिस्टर Ajit Doval का। आगे क्या क्या इनकी स्टोरीज थी, बहुत अच्छी अच्छी स्टोरीज की मैं बात करने वाला हूं। तो बात करते हैं इनकी पहली स्टोरी की। तो दोस्तों पहली कहानी है 1972 की, जब नॉर्थ ईस्ट इंडिया में एक इंसर्जेंसी का माहौल चल रहा था। जैसे कि कुछ अलग अलग स्टेट और एक अलग ही राष्ट्र का दर्जा मांग रहे थे। आप लोग मुझसे ज़्यादा अच्छे से जानते होंगे जिन कुछ नॉर्थ ईस्ट इंडिया के स्टेट्स हैं जिनको आज भी एक अलग राष्ट्र का दर्जा चाहिए। तो ऐसा ही एक माहौल चला था 1972 में, जहां मिजोरम में एक पर्सन था लाल डेंगा। लाल डेंगा की कहानी आप सब लोगों ने सुनी ही होगी और अगर ध्यान से सुनना चाहते हैं या उसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप गूगल कर सकते हो। तो एक था लेफ्टिनेंट लाल डेंगा नाम था उसका। लाल डेंगा के अंदर में आते थे सात कमांडर, तो उसकी वहाँ बहुत ज़्यादा चलती थी। वो बहुत पावरफुल एक नेता हम लोग कह सकते हैं कि एक लीडर था जिसके अंडर आते थे सात कमांडर। उन्होंने पूरा मिजोरम एक्वायर किया हुआ था। तो अब वहाँ क्या हुआ, 1968 में इन्होंने IPS ज्वाइन किया हुआ था। 1972 में ये 1972 का मैं ये इवेंट बता रहा हूँ, जहाँ पे इनकी शादी हुई मिस्टर Ajit Doval की, और उसके दो दिन बाद ही आईबी की एक मीटिंग बैठती है और वहाँ इन्हें बुलाया जाता है। कहते हैं कि मिजोरम में ये इंसर्जेंसी का माहौल है, कौन जाएगा भाई वहाँ पे जाके, कौन ये काम करेगा, कौन समझाएगा, कौन बात करेगा उनसे कि हाँ भाई ये सब गुंडागिर्दी बंद करी जाए और मिजोरम इस देश का राज्य है, उसको इस देश में सम्मिलित करने के लिए किसको भेजा जाए। तो दो दिन हुए थे इनकी शादी को, जाना था हनीमून, पहुंच गए मिजोरम। कहते हैं मैं जाऊंगा। वहां गए अपनी वाइफ के साथ, मिले लाल डेंगा से और उनके कमांडर से। एक असली जो इनके अंदर पावर थी ना, वो ये थी कि ये ना किसी भी एक कम्युनिटी में घुस के दुश्मन से भी ये दोस्ती करना जानते थे। तो उन सात कमांडर से ये मिले, मिलना बैठना उठना उनके साथ शुरू किया। अच्छा, ये आईबी रॉ और ये जितने भी जासूसी वाली जॉब्स होती है ना, जो भी ये गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, इनकी लाइफ इतनी सीक्रेट होती है ना कि आज नहीं तो कल हो सकता है कि आपके आसपास भी कोई एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो होता है, गवर्नमेंट स्पाई, वो आज नहीं तो कल पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल आपके पास आके रह जाएगा, आपका पड़ोसी बन के रह जाएगा, लेकिन आपको पता भी नहीं लगेगा कि हाँ ये एक गवर्नमेंट ऑफिशियल था, ये आईबी चीफ या आईबी आईबी रॉ या किसी भी एक सीक्रेट एजेंसी का स्पाई था, आप ये कभी नहीं पता लगा सकते। ये इतनी खुफिया जिंदगी जीते हैं। तो 1972 में ये वहां पहुंचे, उन सात कमांडर्स से इन्होंने धीरे धीरे करके दोस्ती बढ़ाई। अच्छा, दोस्ती कैसे बढ़ाते थे ये, उसका भी एक इनका अलग अंदाज था। सबसे धीरे धीरे दोस्ती बढ़ाते थे, फिर धीरे धीरे उनको अपने यहाँ कभी खाने पे बुलाया, कभी लंच पे बुलाया, कभी डिनर पे बुलाया, शराब भी पी उनके साथ बैठ के। अच्छा, कुछ लोगों का ये मानना होता है ना कि शराब के बाद जो आदमी शराब पीने के बाद अपने होश में नहीं रहता, कुछ कह नहीं पाता, जो भी वो कहता है उसकी शराब बोलती है। ऐसा नहीं है। है मिस्टर Ajit Doval वो इंटेलिजेंट पर्सन है जिन्होंने शराब के नशे में देश चलाया। मैं आपको बताता हूँ कैसे। तो धीरे धीरे शराब भी पीते थे, उनके साथ खाना भी खाते थे, ये उनका दोस्ती बढ़ाने का तरीका था। तो उन सात कमांडर्स में से धीरे धीरे करके इन्होंने छह कमांडर्स को अपनी तरफ कर लिया कि मैं तुम्हारे को वो दर्जा दिलाऊंगा, मैं तुम्हारे राज्य को वो दर्जा दिलाऊंगा कि हाँ भाई आपके एक अलग आइडेंटिटी कार्ड होगा, आपके यहाँ कोई आना चाहेगा तो उसको पासपोर्ट जैसी एक आइडेंटिटी की जरूरत पड़ेगी और एक अलग परमिशन रिक्वायर्ड होगी। तो इन्होंने इतनी उठबैठ वहां पे बना ली। तो छह कमांडर हो गए इनकी तरफ, लाल डेंगा पड़ गया कमजोर। अब उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे एक स्ट्रेटेजिक देखिए, जब इन्होंने देखा कि वो छह कमांडर हो गए हैं अलग और लाल डेंगा के पास बचा है सिर्फ एक कमांडर, तो इन्होंने लाल डेंगा से नेगोशिएट करना शुरू किया। उन्होंने कहा मिजोरम को देश के अंदर ही रहने दो, तुम्हारा फायदा इसी में है। हाँ मैं, मेरी भारत सरकार में चलती है, मैं तुम्हारे लिए इतना कर सकता हूँ कि मैं तुम्हें मिजोरम का नेता घोषित कर दूंगा, मैं तुम्हारी एक अलग पॉलिटिकल पार्टी बनाऊंगा और तुम यहीं से जीतोगे, तुम यहाँ पे राज करोगे। तो वहाँ पे यही हुआ, एग्रीमेंट पे साइन हुआ। मिजोरम आज भी हमारे देश का हिस्सा है, तो उसकी वजह सिर्फ यही है मिस्टर Ajit Doval, नहीं तो मिजोरम कब का इस देश से अलग हो गया होता। उसके बाद हाँ इन्होंने पॉलिटिकल पार्टी वहां लाल डेंगा की बनवाई और लाल डेंगा वहां का नेता चुना गया। तो दोस्तों अगली बात करते हैं सिक्किम की। सिक्किम भी एक टाइम पे हमारे देश का हिस्सा नहीं था। अगर आप लोग जानते होंगे तो उन्नीस सौ सैंतालीस में एग्रीमेंट के छोटे छोटे टुकड़ों के साथ कुछ हद तक सिक्किम हमारे देश का हिस्सा माना जाता था, लेकिन अभी भी पूरी तरह हमारे देश में सम्मिलित नहीं था, एक पूर्ण राज्य का दर्जा उसको नहीं मिला था। तो क्या हुआ, अब सिक्किम में भी इनको भेजा गया। सिक्किम में उस टाइम पे राजा होते थे, तो एक जो राजा थे उन्होंने शादी कर ली एक अमेरिकी लड़की से। बाद में पता लगता है कि वो अमेरिकी लड़की सीआईए एजेंट है। तो सीआईए एजेंट होने की वजह से सिक्किम में पूरा कंट्रोल वो करने लग गई। तो जब वो पूरा कंट्रोल करने लग गई तो भारत सरकार को हो गई टेंशन कि भाई कल को यहाँ अमेरिका आएगा, अमेरिका नॉर्थ ईस्ट में अपना कंट्रोल बसा सकता है, या फिर हो सकता है कि चाइना को सपोर्ट कर दे, चाइना को एम्पावर कर दे, तो ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया हमारी पकड़ से जा सकता है। तो वहां फिर इनको बुलाया गया। तो इनको बोला गया जिस तरह से आपने मिजोरम हमें दिया है, सिक्किम भी आप हमें दीजिए प्लीज। तो वहां पे ये बहुत प्यार से पहुंचते हैं और मिलते हैं सिक्किम की एक नेशनल पार्टी से। सिक्किम की एक पार्टी होती थी National Congress Party, Sikkim National Congress Party basically उसका नाम है। तो वहां जाके उस पार्टी के लोगों से मिलते हैं और वहां पे उनके जो मेन लीडर्स होते हैं ना, उनसे बात करते हैं कि भाई क्या हो रहा है, तुम्हारा राजा तो तुम्हें सपोर्ट ही नहीं कर रहा। अच्छा, राजा के सेंस में सपोर्ट नहीं करता था क्योंकि वो सुनता था सिर्फ अपनी वाइफ की, वो किसी और की मानता नहीं था। तो वो उनको एक अच्छा पॉइंट मिल गया था और वही पॉइंट के साथ ये वहां पहुंच गए सिक्किम नेशनल कांग्रेस पार्टी से बात करने के लिए और बोलते हैं कि भाई तुम्हारा राजा तो तुम्हें सपोर्ट ही नहीं कर रहा है, तुम्हें तुम्हारा हक नहीं मिल रहा है, कैसे रहते हो भाई यहाँ पे। और साथ ही साथ ना वहां पे तुरंत एक रेफरेंडम पास करा दिया जहां पे लोगों ने वोटिंग करी और वोटिंग आई भारत के हक में। तो उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे ना एक प्रधानमंत्री सिक्किम का, अच्छा उस टाइम पे प्रधानमंत्री होते थे, तो लोगों ने चुना कि भाई हम जाएंगे लोकतंत्र की तरफ। उस टाइम प्रधानमंत्री होता था सिक्किम का, तो प्रधानमंत्री, सिक्किम के प्रधानमंत्री में और सिक्किम के राजा में आपस में हो गई टेंशन्स। तो राजा भी अब इनसिक्योर हो गया, उसने कहा कि मैं अटैक करूंगा। उसने अटैक करने की सोचा। उधर प्रधानमंत्री जो थे सिक्किम के, क्योंकि वोटिंग हो चुकी थी और सिक्किम के प्रधानमंत्री नियुक्त हो चुके थे, तो सिक्किम के प्रधानमंत्री जो थे उन्होंने फोन किया भारत के प्रधानमंत्री को। भारत के प्रधानमंत्री होती थी श्रीमती इंदिरा गांधी। तो श्रीमती इंदिरा गांधी ने तुरंत उस मौके का फायदा उठाते हुए Ajit Doval को बोला कि भेजिए सेना। तो Ajit Doval ने वहां पे सेना भेजी, वहां के राजा को कंट्रोल में लिया और राजा ने पूरे होशो हवास में एग्रीमेंट साइन किया, जिसके बाद सिक्किम आज हमारे देश का हिस्सा है। और उसका मेन वजह, उसकी मेन रीजन है मिस्टर Ajit Doval. ये थे एक ताकतवर दिमाग के साथ, एक ताकतवर बुद्धि के साथ एक ऐसा इंसान। अभी देखिए कि दो स्टेट उन्होंने अपनी, सिर्फ आज मिजोरम और सिक्किम को अगर आप भारत का हिस्सा मान सकते हैं तो उसकी एक असली वजह है मिस्टर Ajit Doval. तो बात है, अब कहानी शुरू करते हैं पाकिस्तान की, कि पाकिस्तान में जाके ना इन्होंने कैसे अपना एक रुतबा, एक अपना खेल दिखाया था। तो बात है जबकि जब हमारे इंडिया में ना पहला न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था तो हमारी प्रधानमंत्री होती थी मैडम इंदिरा गांधी जी। तो क्या हुआ कि जब पाकिस्तान को ये बात पता लगी तो पाकिस्तान में साइंटिस्ट होते थे मिस्टर ए क्यू खान। तो ए क्यू खान जी ने क्या किया, उधर से फ्रांस को बुलाया, उधर से चाइना को बुलाया, कहते कि हम भी टेस्ट करेंगे, हमें भी अपना न्यूक्लियर वेपन बनाना है। तो फ्रांस ने तो वहां से बैकआउट कर लिया कि भाई इनको टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए, इनको हथियार बनाना है। और सबको पता ही था कि भाई पाकिस्तान की इमेज क्या है, वो टेररिज्म को बढ़ावा देते हैं। तो फ्रांस वहां से बैकआउट कर गया, लेकिन चाइना ने इनको सपोर्ट किया। अब चाइना ने इनको सपोर्ट किया, अब उधर देखा कि फ्रांस भी पीछे हट गया है, तो ये क्या माने नहीं, ये मिस्टर ए क्यू खान जो थे वो थे साइंटिस्ट, ये पहुंच गए कोरिया के पास। किम जोंग उनके फादर थे, जिनको उनको भी एक अलग रट लगी हुई थी कि हाँ भाई मुझे न्यूक्लियर पे काम करना है, तो कोरिया के पास मदद मांगने पहुंच गए। तो इधर पता लगा श्रीमती इंदिरा गांधी जी को कि भाई ये कोरिया क्यों गया है, उधर टेंशन बढ़ गई, तो कोरिया गए हैं तो भाई वहां से टेक्नोलॉजी आ सकती है। तो अब क्या हुआ, इधर इंदिरा गांधी जी ने गठन कर दिया आईबी और रॉ का, दो इंटेलिजेंस ब्यूरो और रॉ, दो एक एजेंसी ऐसी बना दी जहां पे लोग और जासूस बन के, मतलब मेरे लोग जाएंगे पाकिस्तान और कोरिया और वहां जाके पता करेंगे कि एक्चुअली में चल क्या रहा है। तो इधर से मिस्टर Ajit Doval को अपॉइंट किया गया पाकिस्तान भेजने के लिए। इंदिरा गांधी ने बोला कि आप मुझे डायरेक्ट रिपोर्टिंग करते हो, आप जाओगे इंडिया की तरफ से पाकिस्तान और वहां जाके पता लगाओगे कि पाकिस्तान में चल क्या रहा है। ठीक है, इन्होंने ये हमेशा काम के लिए रेडी रहते थे, पहुंच गए पाकिस्तान और सीधा पहुंचे कहोटा। कहोटा नाम की एक जगह थी जहां पे एक जगह इंस्टीट्यूट था खान रिसर्च सेंटर, जहां पे इनको खबर मिली थी कि हाँ एटॉमिक की जो स्टडी हो रही है वो खान रिसर्च सेंटर में ही काम चल रहा है। तो ये वहां पहुंच गए। अब क्या हुआ, इन्होंने जो भेष बनाया, अच्छा मैं बता दूं कि एक कहावत थी कि बाल में से खाल निकालना, बाल में से खाल कैसे निकालते हैं वो तरीका अपनाया मिस्टर Ajit Doval ने। तो ये पहुंच गए खान रिसर्च सेंटर, वहां इन्होंने भेष बना लिया एक भिखारी का। भिखारी का भेष बना के इधर उधर घूमते रहे। अच्छा देखिए कितना अच्छा एक्टर प्ले करते हैं ये, शायद कोई ही बॉलीवुड स्टार, हॉलीवुड स्टार भी फेल है, कितनी अच्छी एक्टिंग करते हैं, अभी आपको आगे पता लगेगा।
तो वहाँ ये पहुँच गए भिखारी बन के। तो खान रिसर्च सेंटर के आसपास ये भीख मांगते रहे। अच्छा, उसके बाद उन्होंने गेट पे भी भीख मांगना शुरू किया। तो वहाँ ये देखते थे साइंटिस्ट को आते जाते हुए, लेकिन इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि काम कर कौन रहा है। फिर इनका दिमाग चला, क्योंकि इंटेलिजेंट बहुत है, पढ़ाई बहुत ज़्यादा करी हुई है, तो इनका दिमाग चला कि जो एटॉमिक पे, जो न्यूक्लियर चीज़ों पे काम करता है, उसके शरीर के हिस्सों में या फेस पे या स्किन पे या बालों में कहीं भी रेडिएशन की मात्रा बढ़ जाती है, उसके स्किन पे रेडिएशन आ जाता है। तो इनको समझ आ गया कि किसी तरह मुझे इसकी स्किन का हिस्सा या बाल मिल जाए तो I can win over this. तो ये पहुंच गए, इन्होंने पता किया कि ये सारे साइंटिस्ट जो हैं मैक्सिमम बाल कटाने जाते कहाँ हैं। तो ये पहुंच गए उस नाई की दुकान के बाहर जहाँ ये सारे साइंटिस्ट अपने हेयर कटिंग के लिए जाते थे। वहां से इन्होंने कलेक्ट किए कुछ हेयर के सैंपल्स और अपने कुछ खुफिया सूत्रों से इंडिया के लैब में भेज दिया। तो जब वो बालों के सैंपल इंडिया के लैब में टेस्ट हुए तो कंफर्म हो गया कि हाँ भाई, खान रिसर्च सेंटर में ही एटॉमिक, जो इनके एटॉमिक न्यूक्लियर वेपन है उसको बनाने की प्रक्रिया चल रही है। वहां ये चीज़ कंफर्म हो गई। अब जब ये चीज़ कंफर्म हो गई तो ये दिमाग दौड़ाने लग गए कि अब क्या करना चाहिए। अच्छा, उससे पहले एक सिलसिला ये हुआ कि 1977 में एक इमरजेंसी का माहौल इंडिया में बन चुका था, जहां पे मैडम इंदिरा गांधी लूज कर गई थी अपना प्राइम मिनिस्टर सीट और हमारे न्यू प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हो गए थे मोरारजी देसाई जी। मोरारजी देसाई थे। तो अब इनको ये था कि भाई मैं अगर अपनी सरकार को बोलता हूँ तो वो मुझे सपोर्ट करेंगे नहीं, अब मुझे क्या करना चाहिए। तो अब ये वहां टेंशन में आ गए, इनको समझ नहीं आ रहा था क्या करना चाहिए, ये अपना दिमाग लगा रहे हैं। तो अब क्या था कि इनकी रिपोर्टिंग थी सीधा पीएमओ को, तो अब ये रिपोर्ट कर रहे थे सीधे मोरारजी देसाई जी को। तो क्या हुआ, इनको अब समझ नहीं आ रहा था कि करना क्या चाहिए। तो इन्होंने सबसे पहले अप्रोच किया इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद को। तो मोसाद को जाके इन्होंने बोला कि भाई इराक को तुमने खत्म किया है, ये मुस्लिम देश है, अगर इसने न्यूक्लियर वेपन बना लिया तो सबसे पहले तुम मारे जाओगे। तो इसराइल भी चिंता में आ गया, इसराइल ने इनकी बात मान ली। अच्छा, कन्विंसिंग पावर इनकी ऐसी थी, इन्होंने इसराइल में मोसाद जो थे उन्होंने बोला कि ठीक है हम तुम्हारे साथ हैं, बताओ क्या करना है। इन्होंने बोला कि मैं मैं बता रहा हूँ, मैंने पूरी रिसर्च कर ली है, मैं जानता हूँ कि कहाँ पे क्या चल रहा है, मैं तुम्हें लोकेशन दूंगा और तुम्हें वहां पे जाके उन लोगों को उड़ाना है। तो इसराइल की मोसाद एजेंसी कहती है कि भाई ठीक है, अब इसराइल और आपका पाकिस्तान के बीच में पड़ता है ईरान, तो वहां पे कहते हैं कि वो एयर स्पेस तो हम यूज नहीं कर सकते और बहुत लंबा रास्ता है, हमें रिफ्यूलिंग की जरूरत पड़ेगी, तो रिफ्यूलिंग के लिए हम चक्कर लगा के आएंगे गुजरात, हमें आपको आपको हमें गुजरात में सपोर्ट करना पड़ेगा। रिफ्यूलिंग करने के बाद हम लोग वहां जाके अटैक कर देंगे और पाकिस्तान का होटा वोटा कुछ नहीं बचेगा, नहीं बनेगा इनका न्यूक्लियर वेपन। तो अब क्या हुआ, Ajit Doval जी बहुत खुश हो गए कि हाँ भाई ठीक है, अब मेरा प्लान सक्सेसफुल हो गया। इन्होंने फ़ोन मिलाया मोरारजी देसाई जी को, मोरारजी देसाई जी को बोला कि ऐसे ऐसे बात है भाई, हमें इसराइल को सपोर्ट करना है, वो सब अपने आप खत्म कर देंगे, इंडिया को बीच में आना भी नहीं पड़ेगा, इंडिया का नाम भी नहीं आएगा।
अब मोरारजी देसाई जी जो, जो थे वो थे भाई, एक होता है ना कि सत्ताधारी इंसान और अहिंसावादी दिखाना कि भाई ये प्लान तो इंदिरा गांधी जी का था, अगर मैंने ये इनिशिएट करवा भी दिया, ये सक्सेसफुल हो भी गया तो वाहवाही हो जाएगी मैडम इंदिरा गांधी की। तो वहाँ सत्ता भी बचानी थी और अपनी वाहवाही भी कहलवानी थी। तो उन्होंने कहा कि भाई हम तो अहिंसावादी इंसान हैं, हम अपनी धरती पर खून क्यों फैलने दें, वो कर रहे हैं तो करने दो न्यूक्लियर टेस्ट, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, जब कुछ होगा तब की तब देखेंगे। तो अब इन्हें क्या हुआ, ये तो बाल वाल सब टेस्ट करके बैठे हुए थे, अब ये एकदम टेंशन में आ गए कि करना क्या चाहिए। फिर एक नई स्ट्रेटेजी बनाई। तो अब क्या किया, अब ये टेंशन में आ गए, अब इन्होंने ढूंढा एक और साइंटिस्ट भाई और उसका निकाल दिया एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। तो उसका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, एक दिन पार्क में दोनों लोग बैठे हुए थे, वो वहां पहुंच गए सीधे, कहते हैं भाई मैं तुझे जानता हूँ, तू कहोटा में न्यूक्लियर वेपन के ऊपर रिसर्च कर रहा है और भाई मैं सबको सब कुछ बता दूंगा कि तेरा यहाँ पे क्या चल रहा है, या तो मुझे अंदर का ब्लूप्रिंट दे दे। तो साइंटिस्ट ने कहा कि भाई किसी को कुछ मत बताना, आप मुझे दस हजार डॉलर दे दो कि मैं देश छोड़ के चला जाऊं और मैं आपको सब अंदर की चीजें दे दूंगा। तो अभी ये इधर खुश हो गए, इन्होंने तुरंत फोन मिलाया पीएमओ को, फिर कहते हैं कि भाई आपका सारा काम हो गया, अब कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, सिर्फ दस हजार डॉलर का कैश चाहिए और कैश के थ्रू ही आना चाहिए जी, अब कुछ भी काम नहीं होना है, अब आप पैसे दे दो और हमारे पास ब्लूप्रिंट आ जाएगा, हम इसको खत्म कर देंगे, ये न्यूक्लियर वेपन का जो भी है इनका प्लानिंग प्लॉटिंग चल रहा है ये कभी नहीं हो पाएगा। तो मोरारजी देसाई भाई फिर से, अब क्या था उन्हें था कि कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुई, अहिंसावादी एक कैरेक्टर अंदर था, तो कहते हैं कि नहीं हम नहीं करेंगे, वो अपनी धरती पे कर रहा है, हम अपनी धरती पे खुश हैं, जो वो कर रहा है उसको करने दो भाई, मेरे को क्या है, मेरे को मेरा घर चलना चाहिए भाई। तो यहाँ पे क्या हुआ, रॉ के चीफ थे mister R N Kao. R N Kao गए प्रधानमंत्री के पास कि सर ये आप क्या कर रहे हैं, आपके पास अगर आज की डेट में ब्लूप्रिंट आ जाता है तो आप ये सोचिए कि कितनी वाहवाही होगी आपकी, आप एक कंट्री का न्यूक्लियर ब्लूप्रिंट आप ले लेते हो और उसके बाद आप वहाँ पे कंट्रोल बना लेते हो, तो सोचो कि आपकी इज्जत क्या आसमान तक पहुँच जाएगी। सर इस मिशन को प्लीज़ इनिशिएट कीजिए क्योंकि हमारे लोग अपनी जान पे रिस्क बनाए हुए बैठे हैं दूसरी कंट्री में। मोरारजी देसाई जी कह देते हैं नहीं नहीं होगा। तो आर एन काओ क्या करते हैं, वो गुस्से में कर देते हैं रिजाइन। वो उधर रिजाइन करते हैं, लेकिन वहाँ Ajit Doval अभी भी मेहनत कर रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि कैसे कन्विंस किया जाए। अच्छा, in the mean time army के एक जनरल पाकिस्तान के, आप लोग जानते हो कि आर्मी भी शुरू से डोमिनेट करती रही है पाकिस्तान को, तो आर्मी कंट्रोल ले लेती है पाकिस्तान में और एक जिया उल हक जी वो बन जाते हैं देश के राष्ट्रपति। तो वहां पे वो जिया उल हक कंट्रोल ले लेते हैं। अब वो थोड़े से धार्मिक और थोड़े से रिश्तेदारों वाले आदमी थे, रिश्तेदारियां बढ़ाना जानते थे, तो वो फ़ोन करते थे अलग अलग देशों के प्रधानमंत्री को, श्रीलंका, नेपाल, भूटान और ये आपके आसपास के जितने भी देश हैं उनके, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री को फिर फ़ोन लगाया उन्होंने PM मोरारजी देसाई जी को। शाम का वक्त था, मोरारजी देसाई जी थोड़े थोड़े मूड में चल रहे थे उस टाइम।
तो उनको फ़ोन लगाया कि हाँ जी क्या हालचाल, सब ठीक ठाक। तो मोरारजी देसाई जी बोले कि अरे तुम्हारा फ़ोन आया, तुम हमको क्या समझते हो जिया उल हक, हम सब जानते हैं तुम कहोटा में क्या कर रहे हो, क्या चल रहा है, एटॉमिक पे तुम न्यूक्लियर वेपन बनाना चाह रहे हो, हम सब जानते हैं। अब जी बात हो गई, जिया उल हक आ गई थोड़ी टेंशन में कि यार ये इतना कॉन्फिडेंशियल ऑपरेशन, इसकी कैसे लीक हो गई बातें। अच्छा, अब जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने गलती करी थी ना, वो किसी भी देश के लीडर की सबसे बड़ी गलती या कह सकते हैं कि सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी, क्योंकि ये कॉन्फिडेंशियल ऑपरेशन था और उन्होंने उस कॉल पे सीधे सीधे बोल दिया था कि हमारे भी लोग तुम्हारे यहाँ रिसर्च कर रहे हैं। तो जिया उल हक आर्मी के आदमी थे, उन्होंने लगा दिया सब लोगों को कि ढूंढो और मारो। तो जितने भी आईबी और रॉ के लोग थे, जितने भी आईबी और रॉ के लोग पाकिस्तान में थे, सबको ढूंढ ढूंढ के मारा गया, गले काटे गए, किसी का तो सर ही गायब कर दिया, लाशें भी नहीं मिली। और पूरा नेटवर्क जो आईबी और रॉ का एस्टेब्लिश हुआ था पाकिस्तान के अंदर, वो पूरा नेस्त नाबूद कर दिया गया। लेकिन Ajit Doval अपनी होशियारी से पाकिस्तान से भाग के इंडिया आ गए, नहीं तो उन प्रधानमंत्री की गलती की वजह से शायद शायद आज ये रियल सुपर हीरो हमारे बीच में नहीं होता। अब इन्होंने कंट्रोल कर लिया मिजोरम को, सिक्किम को। आप सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान वाला तो यार मिशन फेल हो गया। फेल नहीं हुआ, वो मिशन इतना कॉन्फिडेंशियल, इतना डर पैदा कर गया जिया उल हक और पाकिस्तान की सल्तनत के अंदर कि जो इनका न्यूक्लियर टेस्ट था ना, वो पंद्रह साल, पंद्रह दिन नहीं, पंद्रह महीने नहीं, पूरे पंद्रह साल डिले हो गया था। ये थे हमारे Ajit Doval, जहां सरकार से सपोर्ट नहीं मिला, सत्ता से सपोर्ट नहीं मिला, किसी से सपोर्ट नहीं मिला, सिर्फ एक आदमी की वजह से पूरे देश का न्यूक्लियर टेस्ट पंद्रह साल पोस्टपोन हो गया दोस्तों। अच्छा, अब बात आती है कश्मीर की, यानी कि इंटरनल सिक्योरिटी की। तो कश्मीर में भी एक माहौल ऐसा था कि वहाँ इलेक्शन भी नहीं होते थे। तो एक टाइम था और एक आतंकवादी था कुक्का पारे, तो मिलिटेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी कश्मीर के अंदर, आतंकवाद बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। तो कुक्का पारे जो था उसका वहाँ दबदबा चलता था, क्योंकि वो एक फोक सिंगर भी था और फंडेड था पाकिस्तान से, तो उसको आर्म्स एम्यूनिशन और जो भी पैसा आता था वो पाकिस्तान की तरफ से आता था कि आप इंडिया में तबाही मचाओ। तो अब क्या हुआ, कुक्का पारे के पास इनको भेजा गया या खुद पहुंच गए मिलने, क्योंकि ये होता था कि सीक्रेटली जाते थे, जहाँ भी जाते थे किसी को कानों कान खबर नहीं होती थी। आज भी आप मीडिया में देखोगे ना तो इनके इंटरव्यू शायद ही आपको once in a blue moon मिल जाएंगे, कभी भी ये मीडिया के सामने नहीं रहते, अपनी ज़िंदगी को बहुत ही खुफिया तरीके से जीते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से जीते हैं, कभी भी आके अपना बड़बोलापन नहीं दिखाएंगे। तो क्या होता था कि इस खुफिया तरीके से ही पहुंच गए कश्मीर और वहां जाके मिले कुका पारे से, उसके साथ खाना पीना बैठना शुरू किया, एक दोस्ती बढ़ा ली, वही पुराना लाल डेंगा वाला जहां कमांडर्स के साथ दोस्ती बढ़ाई थी, ऐसे ही कुका पारे के साथ दोस्ती बढ़ा ली, खाना पीना शुरू किया। रात तो वो ये कहते थे कि भाई पाकिस्तान तुझे क्या दे रहा है, उससे ज़्यादा मैं तुझे दूंगा।
तू अपनी एक पार्टी तैयार कर, मैं यहाँ पे करवाऊंगा इलेक्शन और तुझे ही यहाँ का एमएलए चुना जाएगा, तेरी अपनी यहाँ, तेरा अपना यहाँ राज चलेगा, अभी पाकिस्तान का चलता है, तेरा नहीं चलता। कूका पारे को इस तरह, इस शातिर से, शातिरपन से कन्विंस इन्होंने कर लिया। कहते लेकिन एक शर्त है। अब देखिएगा इंटेलिजेंस होती क्या, इंटरनल सिक्योरिटी के साथ किस तरह ये दिमाग से खेलते हैं, दूसरों के इमोशंस के साथ ये कैसे खेल जाते हैं। उन्होंने कहा लेकिन एक शर्त है भाई, तुझे इंडिया की तरफ से लड़ना पड़ेगा। तो भाई कूका पारे कन्विंस था कि मुझे पावर मिलेगी, तो वो सबसे आगे खड़ा हो गया इंडियन आर्मी के साथ और पाकिस्तान की सेना को और आतंकवादियों को इसने चुन चुन के मारा बॉर्डर के पास। और भाई उसके बाद इन्होंने अपना किया हुआ वादा पूरा किया। अभी कूका पारे की एक पॉलिटिकल पार्टी बनवाई, वहां पे इलेक्शंस करवाए और कूका पारे को एज एन एमएलए अपॉइंट भी किया गया। तो वहां पे इनकी वजह से पाकिस्तान का दबदबा खत्म हुआ। उसका भी एक मात्र रीजन था मिस्टर Ajit Doval. ऐसा आपने बहुत सारी मूवीज में भी देखा होगा, एक प्लेन था आईसी आठ सौ चौदह जो जाके जो कि आने वाला था नेपाल से दिल्ली, दिल्ली में लैंड करने वाला था और पाकिस्तान के टेररिस्ट ने उसको हाईजैक कर लिया था अपने खूब अपने देश के खुफिया एजेंसी आईएसआई की मदद से। तो बेसिकली इस प्लेन में क्या था, आईसी आठ सौ चौदह में एक सौ सत्तर पैसेंजर सवार थे और उस टाइम हमारे यहाँ पावर में थे श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी। तो उनको पता लगा कि एक सौ सत्तर पैसेंजर से जो है प्लेन एक हाईजैक हुआ है और उसको पहले ले जाया गया लाहौर, लाहौर से ले जाया गया कांधार। तो यहाँ अटल बिहारी वाजपेयी जी ने तुरंत फोन लगाया Ajit Doval जी को और बोला कि भाई यहाँ आओ और स्थिति को संभालो। Ajit Doval जी फौरन उठ के पहुंचते हैं कांधार, लेकिन अब उनके पास इतना टाइम नहीं था कि दूसरे दुश्मन की वीकनेस का पता लगा पाए। तो उन्होंने कहा जिस तरह मैं कंफ्यूज हूँ वैसे ही कंफ्यूज करूंगा उन्हें, यानी कि इस देश की खुफिया एजेंसी आईएसआई को। तो अब वहां पे इन्होंने जाके क्या किया, सबसे पहले आतंकवादियों से बात करी। आतंकवादियों का जो डिमांड थी वो थी कि मुझे दो सौ मिलियन डॉलर दे दो और जो तुम्हारे देश के हर कोने में हमारे पैंतीस आतंकवादी गिरफ्त में हैं उन सबको आप रिहा करो। इन्होंने कहा ठीक है बताता हूँ। इन्होंने क्या किया, अलग अलग देश की खुफिया एजेंसियों से बात करना शुरू कर दिया। US intelligence agency, Russia intelligence agency, Germany और अलग अलग देशों की खुफिया एजेंसी से, देश भर में पूरी दुनिया भर की इंटेलिजेंस एजेंसी से इन्होंने बात करना शुरू कर दिया। तो आईएसआई उधर सदमे में आ गया कि भाई ये कर क्या रहा है। Ajit Doval की जो बुद्धि थी ना उससे डरते थे। पाकिस्तान भी आज भी खौफ खाता है Ajit Doval की इंटेलिजेंस से। तो इन्होंने क्या किया, आईएसआई ने बोला अपने आतंकवादियों को फोन करके कि भाई जो मिल रहा है ना ले लो, क्योंकि क्या था आईएसआई अंदर खौफ खाए बैठा था। पाकिस्तान की जो सल्तनत थी उसको बोलता है कि Ajit Doval का कुछ नहीं पता भाई, कल को इसराइल से अटैक करा सकता है, रशिया से उस टाइम इनकी लड़ाई थी कि भाई रशिया से अटैक करा सकता है, अमेरिका से अटैक करा सकता है, पाकिस्तान को खत्म कर देगा। Ajit Doval के माइंड में उतनी ताकत है। तो उन्होंने फोन किया आईएसआई को, कहा कि उस पर प्रेशर बनाओ। आईएसआई ने फोन किया अपने टेररिस्ट को, कहा कि उस पर प्रेशर बनाओ और यार खत्म करो, जो मिल रहा है ले लो, सब छोड़ो यार, जो मिल रहा है ले लो। तो अब इधर आतंकवादियों ने फोन किया कि भाई क्या हुआ पैसों का, दो सौ मिलियन डॉलर दे दो और हमारे आतंकवादी दे दो। उन्होंने कहा मैं पैंतीस नहीं दूंगा, एक दूंगा। कहते हैं कि नहीं, तीन दे दो कि नहीं एक दूंगा, नहीं पैंतीस चाहिए, नहीं एक दूंगा, नहीं पैंतीस चाहिए, एक दूंगा। तो उन्होंने फ़ोन किया आतंकवादियों ने आईएसआई को कि हाँ सर, वो कह रहा है कि मैं एक ही एक ही आतंकवादी को रिहा करूंगा, कहता कि जो मिल रहा है ले लो, जो मिल रहा है ले लो और ख़त्म करो। फिर क्या हुआ कि आतंकवादी ने फ़ोन किया कि हमें ये तीन आतंकवादी, जिसमें एक नाम था मौलाना मसूद अजहर, तो उसने कहा कि एक हमें मौलाना मसूद अजहर चाहिए और दो नाम और बताए। तो Ajit Doval ने कहा ठीक है मैं दूंगा तीन, देना तो मैं एक ही चाहता था लेकिन तीन दूंगा। उन तीन आतंकवादियों को रिहा करना पड़ा और 200 मिलियन डॉलर में से एक भी पैसा नहीं गया। 35 की जगह सिर्फ तीन आतंकवादी रिहा करने पड़े, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि यहाँ के जो इंडिया के लोग थे, इंडिया की जो डेमोक्रेसी थी वहाँ से थोड़ा सा प्रेशर आ रहा था, क्योंकि 170 लोग वहाँ उन आतंकवादियों की गिरफ्त में थे और बाकी सारे एक सौ उनहत्तर लोग जो हैं वो बाकी एक सौ उनहत्तर लोग वहाँ से सेफ वापस आए थे, सिर्फ एक की वहाँ डेथ हुई थी। लेकिन आप एक इंटेलिजेंस देखो कि 200 मिलियन डॉलर में से एक पैसा नहीं गया और 35 में से सिर्फ तीन आतंकवादी रिहा करने पड़े। लेकिन इस देश की जो मीडिया होती है ना वो बिकाऊ किस सेंस में होती है आप ये देखिए। अगर आप उस टाइम के अखबार या पुराने आर्टिकल उठा के देखोगे तो वहाँ की उस टाइम की मीडिया Ajit Doval की लाइफ का सबसे बड़ा फेलियर मानती है कि मौलाना मसूद अजहर की रिहाई। अब आप लोग कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि ये उनका सबसे बड़ी वीकनेस थी या उनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ थी। नेक्स्ट स्टोरी पे आता हूँ, इतने कमेंट डाउन कर दो कि ये उनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ थी कि सबसे बड़ी वीकनेस थी कि 200 मिलियन डॉलर की जगह एक पैसा नहीं गया, 35 की जगह सिर्फ तीन आतंकवादी रिहा हुए थे। तो अगली कहानी है दोस्तों दुनिया के most wanted underworld don Dawood Ibrahim की, डी कंपनी के मालिक दाऊद इब्राहिम की। दोस्तों अगर Ajit Doval जी को थोड़ा सा सपोर्ट इंडिया की पुलिस और कॉन्स्टिट्यूएंसी सिस्टम का मिलता तो दाऊद इब्राहिम आज जिंदा नहीं होता। कहानी कुछ ऐसी है, दाऊद इब्राहिम की बेटी की शादी थी, पाकिस्तान के क्रिकेटर हुआ करते थे जावेद मियांदाद, उनके बेटे थे जुनैद मियांदाद, उसके साथ दाऊद इब्राहिम की बेटी की शादी थी पाकिस्तान में। ये खबर लगती है इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी को, Ajit Doval जी फोन करते हैं पाकिस्तान, तुम्हारे यहाँ दाऊद इब्राहिम है उसे हमारे हवाले कर दो चुपचाप। वो कहते हैं कि नहीं जी हमारे यहाँ तो नहीं है। फिर क्या होता है कि पाकिस्तान जो है ना, पाकिस्तान दाऊद इब्राहिम के साथ ही बैठा हुआ है और कहता है कि भाई इंडिया को पता लग गया है, अगर कोई गड़बड़ हुई ना तो तुम यहाँ भाई वलीमा नहीं करोगे। जो रिसेप्शन होता है, रिसेप्शन बेसिकली हम लोग बोलते हैं मुस्लिम ट्रेडिशन में इसको वलीमा कहा जाता है। तो ने कहा कि तुम वलीमा यहाँ नहीं करोगे, चुपचाप चले जाओ दुबई, वहां जाके अपना फंक्शन करो। तो ग्रैंड हयात होटल दुबई में ऑर्गेनाइज होता है वलीमा, यानी कि रिसेप्शन दाऊद इब्राहिम की बेटी की शादी का। तो वहां पे क्या होता है, अब इंडिया को भी पता है कि कहाँ रिसेप्शन होने वाला है। इंडिया बोलता है जाके, यानी कि Ajit Doval जी प्रधानमंत्री को कहते हैं कि सर मेरे को पता है कि दाऊद इब्राहिम कहाँ मिलेगा और यहाँ पे इंडिया भी बीच में नहीं आएगा। यहाँ पे क्या करते हैं, छोटा राजन और दाऊद इब्राहिम, जो कि एक कहते हैं कि खूनी दुश्मनी, एक हिंदू डॉन एक मुस्लिम डॉन, उसका फायदा उठाने की कोशिश करी Ajit Doval जी ने और कहा कि छोटा राजन के हाथों मरवाएंगे हम दाऊद इब्राहिम को। तो छोटा राजन गैंग के दो शूटर ये नेपाल से लेके आते हैं स्पेसिफिकली और दिल्ली में एक फाइव स्टार होटल में ठहराते हैं, उनकी ट्रेनिंग स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन क्या है ना कि कुछ खबरें ऐसी हैं कि मुंबई पुलिस के कुछ लोगों के घर आज भी दाऊद इब्राहिम की जेब से चलते हैं। तो वहां के जो एक्टिव कमिश्नर ऑफ पुलिस थे वो आते हैं दिल्ली, उनको एक खबर लग, पता लग जाती है, तो वो आते हैं दिल्ली और कहते हैं कि अरे ये दो मोस्ट वांटेड क्रिमिनल हैं, इनको तो मैं ढूंढ रहा था Ajit Doval जी, आप इनको अपने साथ नहीं रख सकते, मुझे इन्हें अरेस्ट करके ले जाना पड़ेगा। वो कहते हैं अरे नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं इनसे बहुत एक सीक्रेट मिशन पे काम करवा रहा हूँ। कहते कि नहीं सर। उस टाइम तक Ajit Doval जी रिटायर हो चुके थे, पावर में नहीं थे, लेकिन जो कमिश्नर ऑफ पुलिस थे वो एक्टिव पुलिस कमिश्नर थे, तो उनकी वहां पे नहीं चली। छोटा राजन के उन दो शार्प शूटर को गिरफ्तार करा लिया गया और दाऊद इब्राहिम जिंदा बच गया। लेकिन Ajit Doval जी की इंटेलिजेंस देखो, दुश्मनी का फायदा उठाकर ये वहां जीत हासिल कर लेते अगर इस देश का सिस्टम उनके साथ होता तो। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं आप लोगों के फेवरेट सल्लू भाईजान की एक मूवी आई थी टाइगर जिंदा है, जहां पे आपने देखा था कि आईएसआईएस के कंट्रोल के एक एरिया टिकट में छियालीस नर्सेस कैच, मतलब छियालीस नर्सेस होती हैं कब्जे में आईएसआईएस के। तो वहां पे क्या था, कोई शर्ट नहीं फटी थी भाई लोग, कोई बॉडी नहीं दिखाई गई थी, कोई बंदूक ही नहीं चली थी। Ajit Doval तक जब ये खबर पहुंची 48 घंटे में Ajit Doval पहुंच गए जॉर्डन के रास्ते सीधा इराक, और वहां जाके आईएसआईएस से बात करी, एक नेगोशिएशन किया बहुत प्यारा सा, किसी को नहीं पता, इंडिया को नहीं पता, इराक को नहीं पता कि Ajit Doval इराक में है, आईएसआईएस के साथ बैठे बैठे नेगोशिएशन कर रहे हैं। 48 घंटे में बिना एक गोली चले जो आईएसआईएस यूएस की नहीं सुनता, जो आईएसआईएस रशिया की नहीं सुनता, लोगों के गले काट देता है। छियालीस नर्सों में से छियालीस नर्सों को बिना एक चोट लगे वापस लेके आए थे सिर्फ 48 घंटे में। वो एक्चुअल हीरो थे मिस्टर Ajit Doval. भाई पिक्चर 200 करोड़ कमाए, 300 करोड़ कमाए, असली हीरो जो थे ना वो आज आप लोगों को मैं बताता हूँ, वो थे मिस्टर Ajit Doval. तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कैसी लगी आपको हमारे रियल हीरो, रियल स्पाई और रियल सुपर हीरो की कहानी। तो मिस्टर Ajit Doval जी के लिए हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं, हम लोग शायद उस लायक ही नहीं है कि हम उनके लिए कुछ कर पाएँ, लेकिन अगर हम करेंगे तो हम करेंगे दो चीज़। एक, 20 जनवरी 2023 यानी कि उनके सेवेंटी एट्थ बर्थडे पर हम लोग करेंगे हैशटैग यूज, जो कि होगा हैप्पी बर्थडे Ajit Doval, यानी कि hashtag happy birthday Ajit Doval. आप सब बेसिकली uh, मेरी रिक्वेस्ट रहेगी उत्तराखंड कम्युनिटी से, क्योंकि वो लोग बहुत प्यारे लोग होते हैं और सब लोग जो है ना, I am talking about the mountain peoples, मैं स्पेशली रिक्वेस्ट करूंगा उत्तराखंड कम्युनिटी से कि प्लीज़ ये हैशटैग ट्रेंड करा देना 20 जनवरी को उनके सेवेंटी एट बर्थडे पर, हैप्पी बर्थडे Ajit Doval. और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि who is the real hero that we watch on the big screen और we are watching here, means जो हमने जाना अभी मिस्टर Ajit Doval के बारे में, जो रियल हीरो वो हैं, जो रियल पर्सनैलिटी वो हैं। और उसके अलावा क्या आपको नहीं लगता एक नेशनल अवार्ड, जो सबसे बड़ा नेशनल अवार्ड जिसे हम भारत रत्न कहते हैं, वो Ajit Doval जी को मिलना चाहिए? उनकी लाइफ, उनको जीते जागते वो अवार्ड मिलना चाहिए, ना कि आफ्टर द डिमाइस। यार हम नहीं चाहेंगे कि हम ऐसे रतन को खोएं और उनको उनकी लाइफ, टेन्योर ऑफ लाइफ के अंदर ही वो भारत रत्न अवार्ड मिलना चाहिए। तो सपोर्ट कर देना, हैशटैग ट्रेंड कर देना 20 जनवरी को, hashtag happy birthday Ajit Doval. और प्लीज़ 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 लाइक कर देना वीडियो को अगर अच्छा लगे तो। कमेंट में ज़रूर बताना कि real hero, who is the real hero, और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ, और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। और दोस्तों ये साथ में ये भी बताना कि पहली बार मैंने ऐसा एक वीडियो किया है, तो प्लीज़ अपना फीडबैक दे देना कि कैसा लग रहा है ये वीडियो आपको। आगे और वीडियोस और केस स्टडीज़ और इंस्पिरेशनल स्टोरीज़ आपको चाहिए या नहीं, वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। तो अभी के लिए मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक thank you so much for watching, bye.